लोकसभा चुनाव का दौर जारी है और लोकसभा चुनाव अपने छठे चरण में पहुंच गया है, लेकिन भाजपा की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। जहां एक और इंडिया गठबंधन पूर्वांचल में चुनौती दे रही है, तो वहीं दूसरी ओर पूर्वांचल में राजा भैया भी मुंह फेरते हुए नजर आ रहे हैं। प्रतापगढ़ लोकसभा सीट यूपी की वीआईपी सीटों में शुमार है। प्रतापगढ़ राजा भैया, प्रमोद तिवारी, संगम लाल गुप्ता, इमरान जैसे प्रतापगढ़ी जैसे लोगों की वजह से हमेशा चर्चा का केंद्र रहा है। प्रतापगढ़ के रहने वाले कांग्रेस के कद्दावर नेता राजा दिनेश सिंह विदेश मंत्री हुआ करते थे। यहाँ छठे चरण में 25 मई को वोटिंग होनी है। समाजवादी पार्टी मुखिया अखिलेश यादव ने गुरुवार को पार्टी प्रत्याशी एसपी सिंह पटेल के समर्थन में चुनावी जनसभा की। राज्य और केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला और इसके साथ ही उन्होंने कुंडा सीट से रघुराज विधायक प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया को लेकर भी बड़ा बयान दिया है। विधायक का नाम लिए बगैर अखिलेश यादव ने कहा कि जो लोग नाराज थे उनका भी समर्थन मिल रहा है। रघुराज प्रताप सिंह को लेकर दिए गए अखिलेश यादव के इस बयान के बड़े सियासी मायने। कुछ दिन पहले ही कुंडा विधायक ने कहा था कि उनकी पार्टी के कार्यकर्ता अपने मताधिकार का उपयोग करने के लिए आजाद हैं। अब अखिलेश के इस बयान ने प्रतापगढ़ ही नहीं यूपी की सियासत का पारा भी हाई कर दिया है। अखिलेश यादव ने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि ये संविधान रहेगा तो हमें और आपको अधिकार मिलेंगे, संविधान बचेगा तो हमें और आपको न्याय मिलेगा। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का संविधान संजीवनी है। जब कोई बीजेपी से इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में पूछा जाता है तो इसका जवाब नहीं देते हैं। इलेक्टोरल बॉन्ड ने इनके भ्रष्टाचार की पोल खोल कर रख दी है। सपा मुखिया ने कहा कि गठबंधन की सरकार बनेगी तो खाली पड़े 30 लाख पदों पर भर्ती की जाएगी, साथ ही अग्निवीर योजना को खत्म करने का काम किया जाएगा। इस सरकार ने जानबूझकर पेपर रद्द करवाए हैं ताकि उनको नौकरी और आरक्षण न देना पड़े। ये जो दिल्ली वाले शहजादे शहजादे कहते हैं, इस बार शहजादे शाह भी देंगे और मात भी। वहीं अखिलेश यादव ने कहा कि जब से कांग्रेस और समाजवादी 1 और 1 11 हो गए हैं, तब से दिल्ली और लखनऊ का इंजन आपस में टकरा रहा है। अब लग रहा है कि बीजेपी का 80 में से 80 का सफाया होने जा रहा है। जनता का गुस्सा देखकर यहाँ के प्रत्याशी की आंख में आंसू निकल आए। देख लेना, जब चुनाव 7वें चरण में पहुंचेगा तो जनता का गुस्सा 7वें आसमान पर दिखाई देगा। चुनाव का मौसम बदला है, इस बार पॉलिटिकल क्लाइमेट चेंज होने जा रहा है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे News World India के साथ। धन्यवाद।